ये है हमारी आज की लंच थाली। मैंने bhindi आलू की सब्जी को आज थोड़ा अलग तरीके से बनाया है। सबसे पहले तो आधा कप मूंगफली को एक दो मिनट के लिए रोस्ट करके ठंडा होने के बाद छिलके निकाल लेंगे। बाद में उसी पैन में वन फोर्थ कप तिल को भी एक दो मिनट के लिए रोस्ट कर लेना है। अब इन दोनों को पल्स मोड पर पीस लेंगे। मैं इसे बनाकर एयरटाइट डब्बे में भरकर रख लेती हूँ। बहुत सारी सब्जियों में मुझे ये काम आता है। अब यहाँ पर दो लहसुन की कली, सेव और एक छोटी चम्मच Kashmiri red chilli powder add करके कूट लेना है। तो चलिए अब एक पैन में थ्री टेबल स्पून जितना ऑयल लेंगे, आधी छोटी चम्मच मेथी दाना, हींग और सबसे पहले आलू और नमक ऐड करके दो मिनट ढककर पकाएंगे। अब हम इसमें bhindi ऐड करेंगे, इसे भी दो मिनट तक पकने देना है। जब तक bhindi पकती है हम उसमें डालने के लिए मसाला रेडी कर लेते हैं। दो चम्मच मूंगफली और तिल का मिक्सचर, दो चम्मच कुटा हुआ मसाला, एक चम्मच धनिया जीरा पाउडर, आधी चम्मच हल्दी, वन फोर्थ टी स्पून गरम मसाला, थोड़ा आमचूर पाउडर, धनिया और दो चम्मच मूंगफली का तेल ऐड करके मिक्स कर लेंगे। अब ये सारा मसाला हमें सब्जी में ऐड कर देना है और थोड़ा सा नमक भी डालेंगे। अब हमें सब्जी को लो फ्लेम पर पकने देना है। लास्ट में आलू को तोड़कर चेक करेंगे, अगर ये कच्चे ना हो तो हमारी सब्जी रेडी है। ये सब्जी बनने में सात से आठ मिनट लगते हैं। तो अब रेडी है हमारी बहुत ही टेस्टी bhindi आलू की सब्जी। साथ में मैंने आज गुजराती कढ़ी चावल और रोटी बनाई है। साथ में गुजराती नायलॉन खमन भी है जो मैंने घर पर नहीं बनाए, वो मेरे भैया आज लेकर आए थे, और लड्डू भी। तो कैसी लगी आपको मेरी आज की लंच थाली? एंजॉय।